नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका। मैं बात करने वाला हूं आज हिस्ट्री ऑफ इंटरनेट की। किसकी बात करने वाला हूं? हिस्ट्री ऑफ इंटरनेट की बात करने वाला हूं, जो कि बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट, सारे क्वेश्चंस मैक्सिमम यहीं से बनते हैं दोस्तों। इंटरनेट क्या होता है इसकी ऑलरेडी वीडियो मैंने दे दिया है, आप लोग देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जाके। और हम लोग आज बात करने वाले हैं हिस्ट्री ऑफ इंटरनेट के बारे में, जो कि इंटरनेट कहां से पैदा हुआ, किसके लिए यूज किया गया, कैसे यूज किया गया, सारी डिटेल्स हम लोग पढ़ेंगे। तो मैं बात कर रहा हूं ratnakar upadhyay और आप देख रहे हैं unique online guru चैनल। चलिए कुछ अच्छा सीखते हैं। तो दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं हिस्ट्री ऑफ इंटरनेट की। मैं आपको बेसिकली बता दूं कि जो ये स्टार्ट हुआ था यू एस ए के आर्मी के लिए यूज हुआ था। किसके लिए यूज हुआ था? यू एस ए के आर्मी के लिए ये बनाया गया इंटरनेट था, जो कि अमेरिका में काफी सारी प्रॉब्लम्स होती थी, तो उन्होंने सोचा कि एक हम ऐसा माध्यम क्यों ना बनाएं कि जिससे हम एक एक मैसेज, एक कॉल या फिर एक माध्यम से काफी सारे लोगों तक एक मैसेज को पहुंचा सकें, सेम चीजें। तो हमारा जो है इसी को देखते हुए विंट क्राफ्ट ने, इनको हम लोग फादर ऑफ कंप्यूटर कहते हैं, जान लो भाई, इनको हम लोग फादर ऑफ इंटरनेट कहते हैं, कंप्यूटर नहीं। इनको हम लोग क्या कहते हैं? Father of internet. Vint Cerf ने इसको देखा और उनके मन में आइडिया I उन्नीस सौ उनहत्तर में, उन्नीस सौ उनहत्तर उनहत्तर में उनकी मन में आइडियाज आई। फिर उसके बाद क्या किया उन्होंने, काम स्टार्ट किया उन्नीस सौ सत्तर से उन्नीस सौ अस्सी तक। कब तक? उन्नीस सौ सत्तर से उन्नीस सौ अस्सी तक। इसी के बीच में उन्नीस सौ तिहत्तर में टी सी पी का निर्माण हुआ, I P का निर्माण हुआ, जिससे हमारा इंटरनेट चलना शुरू हुआ। और टी सी पी I P की वीडियो ऑलरेडी पड़ी हुई है, आप उसको देख सकते हैं। तो हमारी बात ध्यान समझिए कि उनहत्तर में इसका आ, सोचा गया, फिर इसने सत्तर से अस्सी पे इसका काम किया और इसी के बीच में तिहत्तर में टी सी पी और I P का निर्माण किया गया, जिससे कि हम लोग अपने इंटरनेट को सर्व कर पाते हैं, यानी अच्छे से हम लोग यूज कर पाते हैं दोस्तों। उसके बाद की अगर मैं बात करूं तो उन्नीस सौ बहत्तर उन्नीस सौ बहत्तर में एक थे जिन्होंने ईमेल आईडी पहली बार बनाया या पहली बार सेंड किया या फिर पहली बार भेजा, जिनको हम लोग कहते हैं रे टैमस्लिन।
रे टॉमलिन इनको हम लोग कहते हैं दोस्तों, ठीक है। क्या कहते हैं? रे टॉमलिंसन, टॉमलिंसन कहते हैं इनको, रे टॉमलिन रे टॉमलिंसन कहते हैं इनको हम लोग, जो कि ईमेल आईडी का आविष्कार किए। फिर हमारा टीसीपी आईपी का निर्माण हुआ, जिससे कि हमारा इंटरनेट यूज होना शुरू हो गया। और मैं आपको बताऊं कि सबसे पहले जो हमारा इंटरनेट है वो ब्रिटिश के पोस्ट ऑफिस में यूज हुआ था। कहां यूज हुआ था? ब्रिटिश के पोस्ट ऑफिस में हमारा सबसे पहला इंटरनेट यूज हुआ था, ब्रिटिश के पोस्ट ऑफिस में फर्स्ट यूज इंटरनेट। आप लोग इसको नोट कर लीजिए कि आप लोगों के लिए इसके फायदा, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस बनते हैं कि हमारा फर्स्ट इंटरनेट यूज कब किया गया था, तो आप लोग उसको बता सकते हैं कि बेसिकली हमारा जो फर्स्ट यूज इंटरनेट है वो कब किया गया था और कहां किया गया था। तो दोस्तों ये यूज किया गया था ब्रिटिश के पोस्ट ऑफिस में। अगर हम बात करें हिस्ट्री, इसका थोड़ा सा और जब हमारा विकास हुआ, क्या हुआ हमारा जब थोड़ा सा और विकास हुआ तो फिर क्या हुआ, ये चीजें मैं आपको पूरी डिटेल्स में बताता हूं, आप लोग ध्यान से हमारी बात सुन लीजिए। फिर कभी आप लोगों को हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर में प्रॉब्लम हो ही नहीं सकती, ये मेरा चैलेंज है दोस्तों, ठीक है। उन्नीस सौ अस्सी में क्या हुआ, उन्नीस सौ अस्सी में क्या हुआ कि एक एन एस एफ नेट के नाम से, एन एस एफ नेट के नाम से एक कंपनी गठन किया गया। किसके नाम से? एन एस एफ नेट के नाम से, यानी नेशनल साइंस फाउंडेशन नेटवर्क। किसके नाम से? नेशनल साइंस फाउंडेशन नेटवर्क के नाम से, ठीक है, नेटवर्क के नाम से हमारा गठन किया गया, जिसने उन्नीस सौ अस्सी में किया। कब किया गया? उन्नीस सौ अस्सी में किया गया। इसी के बाद जब इसका यूज किया गया तो हमारे नेट स्टार्ट चलना हुआ, यानी कि उसकी नींव नींव उन्नीस सौ अस्सी में पड़ी, फिर हमारा नेट यूज करना शुरू हुआ दोस्तों। फिर इसके बाद धीरे धीरे हमारा डेवलप होना शुरू हो गया। फिर डेवलप होते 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 उन्नीस सौ नब्बे की अगर हम बात कर लें, उन्नीस सौ नब्बे की अगर हम बात कर लें तो डब्ल्यू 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 का नाम आपने सुना है, तो डब्ल्यू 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 डेवलप हुआ। अब डब्ल्यू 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 क्या होता है, इसकी वीडियो ऑलरेडी पड़ी हुई है, आप लोग अगर देखना चाहते हो तो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं कि what is W W E. ये सारी चीजें छोटे छोटे टॉपिक्स के हम लोग वीडियोस ऑलरेडी डाल दिए हैं। फिर हम लोग क्या हुआ, फिर फिर आप लोग ये समझ लीजिए कि उन्नीस सौ नब्बे से ही हमारे पब्लिक यूज के लिए ये यूज किया गया, उन्नीस सौ नब्बे से ही पब्लिक के लिए यूज किया गया बेसिकली। तब हम लोगों के पास इंटरनेट आया और हम लोग इसे यूज करना शुरू किए। सबसे पहले जो हमारा इंटरनेट है उन्नीस सौ इक्यानवे की अगर हम बात कर रहे हैं तो उन्नीस सौ इक्यानवे में क्या हुआ, रिसर्च में और एजुकेशन सेक्टर में, एजुकेशन सेक्टर में हमारा क्या हुआ, इंटरनेट यूज होना शुरू हुआ, यानी चार कंप्यूटर को जोड़ के ये लोग डेटा ट्रांसफर करते थे और देखते थे कि हमारा इंटरनेट अच्छे से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। हमारा जो national research of education network है उस तरीके से काम करना शुरू किया। तो ये हमारे वर्ल्ड का हिस्ट्री ऑफ नेटवर्क है। बेसिकली मैं आपको बताऊं कि ज्यादा क्वेश्चंस हिस्ट्री से कहीं नहीं बनते हैं, ना तो कहीं इसका कोई रिलेशन होता है, बस आप लोगों की जानकारी के लिए ये वीडियो बनाई गई है। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें और हां आप लोग अपना सुझाव जरूर दें। और हां एक बात बताएं, अगली वीडियो आपको मिलेगी history of computer in India. India हमारे कंप्यूटर का विकास कैसे हुआ, ये पूरी डिटेल्स में हम लोग पढ़ेंगे। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।